पे हम बजाने लगे तो Congress के एक पंज,
क्या बजाने लगे? अच्छा मारने लगे। सॉरी सॉरी
पंजाब के पंजाब के एमपी आए।
कोई बात नहीं, ये आपका प्रेरोगेटिव है, आप किस पक्ष के कितने लोगों को बुलाएँ और मुझे अकेला। मुझे लगता है मैं एक अकेली सब पर भारी, सीखा है किसी से मैंने ये। आज तो आप Aajtak से जुड़ी हैं, लेकिन अगर कल को आप अपना स्वतंत्र पत्रकारिता करना चाहिए, एक यूट्यूब चैनल खोलना चाहिए, तो आपको सर्टिफिकेट पहले सरकार से लेना होगा।
तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी डेडिकेशन के।
एकजुट होकर सड़कों पर निकला है क्योंकि आपने उनके हाथ में मुद्दा दिया है। 146 सांसदों को आज तक किसी एक सत्र में सस्पेंड नहीं किया गया था। आपने म्यूट कर दिया है क्या 146 संसदीय क्षेत्रों को?
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म आया है?
देखिए समस्या ये नहीं है जो विपक्ष में हो रहा था जानते हैं क्यों हो रहा था? तीन राज्यों की करारी हार Congress की होने के बाद ये तथाकथित India गठबंधन में बहुत से लोगों की बांछें खिल गई।
ये क्या है?
ये तो टट्टी है।
ओह अब मौका मिला है कम से कम हम ही मसल्स फ्लेक्स कर सकते हैं। चाहे वो तृणमूल Congress की ममता जी हों या बिहार वाले हों या केजरीवाल तो आपने देखा था सबसे पहले दिन किसने बवाल किया? टीएमसी वालों ने। और याद करिए डेरेक ओब्रायन को उपराष्ट्रपति जी ने कहा चेयरमैन ने कि आप बाहर चले जाइए। नहीं गए। आधे घंटे के लिए सदन रोका गया फिर वो बैठे रहे अब बाहर चले जाइए नहीं गए। अब जब तृणमूल ने पहले दिन ज़्यादा लीड ले ली तो अगले दिन Congress ने कहा अरे सारी गटागट दाल तो यही पी गए।
कुछ भी कुछ भी।
अब हम क्या करें? तो अगले दिन उन्होंने बवाल में लीड लेनी शुरू कर दी।
तो ये खुद सस्पेंड होना चाहते थे।
नहीं नहीं तो।
कोई बात नहीं, ये आपका प्रेरोगेटिव है, आप किस पक्ष के कितने लोगों को बुलाएँ और मुझे अकेला। मुझे लगता है मैं एक अकेली सब पर भारी, सीखा है किसी से मैंने ये।
इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
अब आगे की बात कर लेते हैं। आपने कहा
ये आपके लिए क्या क्या कह रही हैं मलुक जी, आप खुद ही बताइएगा।
मैं बताऊँगा।
बीएसपी वाले मायावती जी की पार्टी के हैं, चलिए।
नहीं।
अब बात कर लेते हैं, एक आक्रोशित आहत मंडली घूम रही है, खून खोल रहा है लोगों का, क्योंकि किसी एक व्यक्ति विशेष का अपमान हो गया है, संसद संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोगों का अपमान कर दिया। मुद्दा क्या है? मैं इन बच्चों से या इन नौजवानों से पूछती हूं, मुद्दा क्या है? क्या मुद्दा 146 सांसदों को निलंबित करके कानून पास कराना है या किसी की कोई मिमिक्री कर रहा था? मुद्दा यह है, जो कानून पास हुए हैं उसके तहत आपके फोन का मैसेज कभी भी बंद किया जा सकता है, किसी का फोन कभी भी सर्वेलेंस पे लगाया जा सकता है। जो कानून पास हुए हैं उसके अकॉर्डिंग स्पेक्ट्रम अब एलोकेट किया जाएगा, उसका ऑक्शन नहीं होगा, जिसकी पुरजोर पैरवी Bjb करती थी। स्वतंत्र पत्रकार, आज तो आप Aajtak से जुड़ी हैं, लेकिन अगर कल को आप अपना स्वतंत्र पत्रकारिता करना चाहिए, एक यूट्यूब चैनल खोलना चाहिए, तो आपको सर्टिफिकेट पहले सरकार से लेना होगा।
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है।
और अगर आप सरकार का चरण वंदन नहीं करेंगे तो वो सर्टिफिकेट आपको नहीं मिलेगा। ऐसे ऐसे कानून पास कराए गए और ये कानून बिना विपक्ष के पास कराए गए। मुद्दा क्या है? मुद्दा विपक्ष के बिना संसद है, मुद्दा खिलाड़ियों के बिना खेल है, मुद्दा लोगों के बिना सड़कें हैं, मुद्दा क्या है? और जो आक्रोशित आहत जनता घूम रही है उससे मेरे दो सवाल हैं। ये फोटो साक्षी मलिक की है, ये कल शाम की फोटो है। आंसुओं से रूबरू साक्षी मलिक ने कल संन्यास ले लिया। अकेली महिला गोल्ड मेडलिस्ट ओलंपिक की, उसने संन्यास ले लिया ये कहकर कि ये सरकार जो है एक रेपिस्ट को प्रोटेक्शन देती है, यौन शोषण के मामले में मूक दर्शक बनी रही। मैं नहीं ये गेम खेलना चाहती हूं। ये उसके वो बूट है। मुझे ऐसा लगता है सभ्य समाज को ये जो तस्वीरें हैं ये बहुत दिनों तक हॉन्ट करेंगी। बजरंग पुनिया ने अभी थोड़ी देर पहले अपना पद्मश्री वापस करते हुए ये बोला कि मैं नहीं ये पद्मश्री रखना चाहता हूं, मेरे साथी खिलाड़ियों के साथ ये हुआ। जो आक्रोशित आहत है उनको ये पिक्चर आहत नहीं करती है, उनको ये और पिक्चर जब हमारी लड़कियाँ घसीटी जा रही थी, रौंदी जा रही थी बूटों की तरह, आहत नहीं करती हैं। उनको इस एक महीने के बच्चे की कब्र जो दफनाया गया मणिपुर में सत्तासी लोग एक साथ, आहत नहीं करते हैं। उनको एक बुजुर्ग किसान लाठी डंडे खाता हुआ आहत नहीं करता है, उनको साढ़े सात सौ किसानों की शहादत आहत नहीं करती है, उनको नरसंहार करके जो लड़का है मुख्य अभियुक्त है नरसंहार का, उसका पिता इस देश का गृह राज्य मंत्री बना रहे, वो आहत नहीं करता है। उसको मणिपुर में नग्न औरतें नहीं आहत करती हैं, उसको आहत गंदी घिनौनी राजनीति कर रही है। संवैधानिक पद पर बैठे हुए लोग लोकतंत्र के और खास तौर से विपक्ष के प्रहरी हैं, वो रक्षक हैं, वो भक्षक नहीं बन सकते हैं। मुद्दा है सांसदों का निलंबन। 146 विपक्षी सांसदों का निलंबन करके आपने दिन दहाड़े लोकतंत्र को तार तार किया है। जवाब इसका दे भारतीय जनता पार्टी। एवरेज सांसद 15 लाख लोगों की नुमाइंदगी करता है लोकसभा में। तो जब आप एक एवरेज सांसद को निलंबित करते हैं, आपने उसके साथ साथ उसकी पूरी कंस्टिट्यूएंसी को निलंबित करने का काम किया। तो मैं आपसे पूछना चाहती हूं, ये केजी का विद्यालय है, ये नर्सरी का स्कूल है, sit down, get up, head down, finger on your lip, ये सांसद है। जब इनको लगेगा आवाज उठाई जानी चाहिए तो ये आवाज उठाएँगे। और मुझे ऐसा लगता है संसद की सुरक्षा में जो सेंधमारी हुई वो बहुत बड़ी बात थी। उस पर आपके चैनल पर आकर गृह मंत्री बोलेंगे और संसद में नहीं बोलेंगे। मोदी जी एक अखबार को वक्तव्य देंगे, संसद में नहीं बोलेंगे। तो संसद क्या है?
ठीक
संसद खिलौना है। और एक चीज और मैं बोल दूँ अंत में, सिर्फ एक चीज मुझे बोलनी है, बिल्कुल संसद में सेंधमारी हुई, उन लड़कों के हाथ में बम भी हो सकता था, और उसकी जिम्मेदारी किसकी? इस सरकार की। क्यों नहीं ज्वाइंट सेक्रेटरी अपॉइंटेड है तीन महीने से? क्यों कटौती करी गई बजट की? बहुत सारी चीजें वो छोड़ दीजिए।
ठीक है ठीक है
आज ट्रिगर क्या है? ट्रिगर है कि अगर इन नौजवानों को रोजगार नहीं मिलेगा तो देश, देश में एडिक्शन बढ़ रहा है, देश में ड्रग की प्रॉब्लम बढ़ रही है, देश में अराजकता फैल रही है। और अगर ये वन इंटू वन इकोनॉमी और सोशियोलॉजी लोगों को नहीं समझ में आती, इसीलिए देश का हाल है जो हाल है।
ठीक है।
मलूक जी, दो प्रश्न है आपके सामने। एक तो उस दिन की सच्चाई, क्योंकि सबसे पहले आप और हनुमान बेनीवाल ही थे जिन्होंने पकड़ा। अब Rahul Gandhi ने आज बड़े मंच से विपक्षी गठबंधन के इस विरोध प्रदर्शन में कहा है कि Bjb के सांसद वहाँ से भाग लिए थे।
मुझे
क्या है सच्चाई? सच सच बताइएगा पूरे पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स को लेकर।
जैसे हनुमान बेनीवाल कहाँ के सांसद हैं? किसके साथ के सांसद हैं हनुमान बेनीवाल? एनडीए के सांसद हैं ना?
नहीं नहीं, आपको छोड़ चुके हैं, आपको यही नहीं पता है, आपको छोड़ चुके हैं, आपसे अलग हैं।
अभी वो अलग अलग चुनाव लड़े थे। नहीं नहीं, गठबंधन में नहीं थे जब
अरे चुनाव तो लड़के आए
अरे
राजस्थान में लड़े।
थे भाई हमारे ही साथ।
सुधांशु जी आपसे अलग हो गए,
अरे हमारे ही साथ
सांसद बने थे तब
राजस्थान के
लड़के आए थे।
ज़रूर है, लेकिन
अंजना जी
चुनाव में आपसे अलग थे, राजस्थान के चुनाव में भी आपसे अलग
विधानसभा चुनाव में अलग थे।
अंजना जी मुझे प्लीज़ मौका दे।
थे, आपको पता ही नहीं है।
तो बजा रहे थे काफ़ी देर के बाद।
हाँ। हाँ उस समय तो पता नहीं था, बहुत सीरियस मैटर है। उस समय तो आप लोगों को पता नहीं था कि क्या है वो तो अब हम लोग हंस सकते हैं ना कि बट बहुत सीरियस है।
हाँ ना तो हाँ ये सच में अभी तो जिंदे हैं आपके सामने अगर असली होते तो क्या होता? खैर जब वहाँ पे हम बजाने लगे तो congress के एक पंज,
क्या बजाने लगे? अच्छा मारने लगे। सॉरी सॉरी
पंजाब के पंजाब के एमपी आए एक congress के पंजाब के एमपी आए और Bjb के और सब दलों के फिर बाद में कई सारे एमपी आ गए और ज़्यादातर लोग बाहर भाग गए थे कुछ खड़े हुए थे दूर पर ये तो उस दिन की घटना है।
हाँ।
मुझे अंजना जी एक बात और क्या
ये बात सही है जो वो कह रहे हैं राहुल जी कि Bjb के सांसद भाग गए थे?
आपको इस वीडियो में Bjb का कोई सांसद दिख रहा है?
हाँ Bjb अब वीडियो दोबारा देख लो ना Bjb के भी हैं कई दलों के और भी हैं पर पहले हनुमान बेनीवाल और मैं थे ये बिल्कुल सच बात।
सेकंड, बीस सेकंड के लिए।
ठीक वाजपेयी अच्छा एक लाइन एक लाइन।
मलूक नागर जी ने एक बड़ी यहाँ पे पते की बात कही और मुझे ऐसा लगता है कि मतलब मेरे बड़े भाई की तरह इन्होंने कहा मुझे पता नहीं था मैं अपने घर वालों से भी मिल पाऊँगा कि नहीं। सुरक्षा की इतनी बड़ी सेंध, लेकिन देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री वक्तव्य ही नहीं देना
ठीक है
मगर करने वाला एक
चाहते हैं।
वाजपेयी जी एक सेकंड रुकिए।
नौजवान जो अंदर आ गया, अब वो सुरक्षा का आक्रमणकारी नहीं है, हमलावर नहीं है, आतंकवादी नहीं है, एक नौजवान।
अरे भैया देखिए, वक्तव्य ही नहीं देना चाहते। आप ये भाव भंगिमा करके जलेबी बनाकर जीत नहीं जाएँगे।